राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज हम एकादशी की कहानी सुनेंगे। आज मैं आपके लिए एकादशी की एक नई कहानी लाई हूँ। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। एकादशी के व्रत और पूजन के साथ में कहानी जरूर सुननी चाहिए, इससे व्रत का पूरा फल मिलता है। आइए अब हम एकादशी की एक नई कहानी सुनते हैं। एक बार की बात है, एक बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक पुजारी अपनी पत्नी के साथ रहता था। पुजारी का नाम सोमदत्त और उसकी पत्नी का नाम सरोजनी था। वह पुजारी भगवान श्री कृष्ण और राधा जी का परम भक्त था। वह पुजारी हर एकादशी का व्रत करता था और भगवान श्री राधा कृष्ण की पूजा किया करता था। उस गांव में राधा कृष्ण का एक बहुत सुंदर मंदिर था। पुजारी उसी मंदिर में सेवा भाव से पूजा किया करता था। रोज मंदिर में झाड़ू पोछा करता, भगवान को स्नान कराता और पूरे निस्वार्थ भाव से सुबह और शाम को पूजा पाठ आरती किया करता था। उस मंदिर में गांव वाले जो चढ़ाते थे वही उसकी आजीविका का साधन था। उसकी पत्नी सरोजनी गर्भवती थी। उसे अपने पति की पुजारी वाली नौकरी पसंद नहीं थी। वह आए दिन अपने पति से झगड़ा करती थी कि आप ये पुजारी की नौकरी छोड़ क्यों नहीं देते। वह रोज अपने पति से कहती कि आप ये पुजारी की नौकरी क्यों नहीं छोड़ देते। तब एक दिन सरोजनी अपने पति से बोली कि सुनो जी, आप ये पुजारी का काम छोड़कर कोई दूसरा काम क्यों नहीं देखते। इस पुजारी की नौकरी से हमें इतनी आमदनी नहीं होती है। कल को हमारे बच्चे होंगे, हमारा परिवार बड़ा होगा तो हमारा गुजारा कैसे चलेगा। हम इस मंदिर की आमदनी से न तो कुछ जोड़ पाते हैं, न ही हम अच्छा खा पाते हैं। और आप भी क्या रोज राधा कृष्ण राधा कृष्ण के नाम की रट लगाए रहते हैं। आपके राधा कृष्ण को अगर हमारी मदद करनी होती तो कब की कर देते। क्या आपके भगवान को हमारी आर्थिक परेशानी नज़र नहीं आती? मुझे आपकी यह पुजारी की नौकरी पसंद नहीं। सरोजनी घर की माली हालत से हमेशा दुखी रहती थी और हमेशा चिड़चिड़ी रहने लगी। तब ब्राह्मण अपनी पत्नी को समझाते हुए बोला कि भगवान भगवान हमें भूखा जरूर उठाते हैं, लेकिन कभी भूखा सोने नहीं देते। भगवान के घर देर है अंधेर नहीं है। किस्मत से ज़्यादा और वक्त से पहले न तो किसी को मिला है और न ही आगे किसी को मिलेगा।
लेकिन मुझे मेरे राधा कृष्ण पर पूरा विश्वास है, वो एक न एक दिन अपनी कृपा हमारे ऊपर जरूर बरसाएंगे। मुझे मेरे राधा कृष्ण के ऊपर पूरा भरोसा है। तब एक दिन की बात है, ब्राह्मण मंदिर में पूजा पाठ में लगा हुआ था। तभी वहाँ एक बुजुर्ग दंपति मंदिर में आए और मंदिर में आकर बैठ गए। वे थोड़े उदास से दिखाई दे रहे थे। तब ब्राह्मण ने उनको प्रणाम किया और पूछा कि आप हमारे गांव के दिखाई नहीं पड़ते, आप कौन हैं और कहाँ से आए हैं? तब वे दोनों बुजुर्ग दंपति बोले कि बेटा, हम दूर गांव से आए हैं, हमारे गांव में अकाल पड़ गया है, हम कई दिनों के भूखे हैं। तब ब्राह्मण ने उन दोनों से कहा कि आप मेरे घर चलिए, जो भी रूखा सूखा मेरे घर में है आप उसको प्रेम भाव से स्वीकार करिए। तब वह ब्राह्मण उन दोनों बुजुर्ग दंपतियों को अपने घर लेकर आया। घर पर उसकी पत्नी को प्रसव पीड़ा हो रही थी। तब ब्राह्मण अपने साथ लाए हुए स्त्री पुरुष से बोला कि आप यहीं बैठिए, मैं गांव से दाई को लेकर आता हूँ, मेरी स्त्री को प्रसव पीड़ा हो रही है। तब साथ आई हुई स्त्री बोली कि बेटा, तुम दाई को लेने जाओ, तब तक मैं तुम्हारी स्त्री को संभालती हूँ। थोड़ा सा दाई का काम मुझे भी आता है, शायद मैं कुछ मदद कर सकूं। तब वह ब्राह्मण गांव में से दाई को बुलाने चला गया। इधर वह स्त्री ब्राह्मण की पत्नी का प्रसव करवा देती है और उसे एक सुंदर पुत्र पैदा होता है। थोड़ी देर बाद सरोजनी को जब होश आया और अपने बगल में सुंदर पुत्र को लेटा हुआ देखा तो उसे बड़ी प्रसन्नता हुई और उसने उस स्त्री से पूछा कि आप कौन हैं? आप तो साक्षात मेरे लिए भगवान बनकर आए हो, मैंने पहले आपको गांव में नहीं देखा। तब वह स्त्री पूरी बात बताती है। ब्राह्मणी ने जब उसका नाम पूछा तो उस स्त्री ने अपना नाम राधिका और साथ आए पुरुष का नाम श्याम बताया। इस तरह वे आपस में बातें कर रहे थे। बातें करते करते ही सरोजनी की आंख लग गई। वे बुजुर्ग दंपति कोई और नहीं, स्वयं राधा कृष्ण भगवान थे। राधा कृष्ण भगवान के पुजारी के घर में प्रवेश करते ही उनका घर अन्न धन के भंडार से भर गया।
भगवान कृष्ण और राधा जाते समय उनके घर को ठोकर मार गए तो उनका घर सुंदर महल में बदल गया और भगवान कृष्ण और राधा जी अंतर्ध्यान हो गए। उधर ब्राह्मण गांव में से दाई को बुलाने के लिए गया तो उसे पता चला कि दाई तो दूसरे गांव में प्रसव करवाने के लिए गई हुई है। उधर ब्राह्मण को जब यह पता चला तो उसे बहुत घबराहट हुई। वह घबराया घबराया बिना दाई को लिए ही घर आया, लेकिन उसको अपने पुराने घर की जगह एक बहुत सुंदर नया मकान दिखाई दिया तो वह आश्चर्यचकित हो गया। एक बार तो वह घर में घुसने से डरने लगा, लेकिन उसे अपनी पत्नी की याद आते ही वह घर में घुसा तो घर में अन्न धन के भंडार भरे हुए थे। उसकी पत्नी सो रही थी और उसके पास में एक नवजात शिशु लेटा हुआ था। ब्राह्मण ने अपने साथ लाए हुए बुजुर्ग दंपति को पूरे घर में ढूंढा, लेकिन वो दोनों कहीं दिखाई नहीं दिए। ब्राह्मण अपनी पत्नी के जागने का इंतजार करने लगा। जब थोड़ी देर बाद उसकी पत्नी की नींद खुली तो वो भी अपना नया घर और घर में अन्न धन के भंडार देखकर चकित रह गई। ब्राह्मण ने अपनी पत्नी से अपने साथ आए हुए बुजुर्ग दंपति के बारे में पूछा तो सरोजनी ने अपने पति को पूरी बात बताई जो उस स्त्री ने सरोजनी को बताई थी। तब वह ब्राह्मण बोला कि वह कोई और नहीं, मेरे भगवान राधा कृष्ण जी थे। यह सब कुछ उनके आशीर्वाद से हुआ है। यह सुनते ही सरोजनी अपने पति से माफ़ी मांगने लगी और बोली कि आप सही कहते थे कि सब्र का फल मीठा मिलता है। भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। भगवान राधा कृष्ण के चमत्कार को देखने के बाद पुजारी की पत्नी भी हर एकादशी का व्रत करने लगी और भगवान राधा कृष्ण की पूजा करने लगी। उस दिन से दोनों पति पत्नी भगवान राधा कृष्ण की पूजा करने लगे और हर एकादशी का व्रत करने लगे। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस प्रकार आज मैंने आपको एकादशी की एक नई कहानी सुनाई। आशा करती हूँ आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें।